पिछले हफ्ते बॉक्स ओफिस पे एक बड़ा क्लैस हुआ जी यहां हम बात कर रहे हैं कि इंग खान सारुक खान के मुवी रईस और सूपर हीरो रितिक रोसन की फिल्म काबिल की फिल्म के रिलीज से पहले जहां ये सितारे एक दूसरे को लेकर कोई बयान नहीं दे रहे हैं वही रितिक के पिता और काबिल के निर्माता राकेश रोसन ने इस क्लैस को लेकर लागातार सारुक को निशाने पर लिया पर अब राकेश लाब का मिजार थोड़ा ठंडा हो गया है क्यूंकि दोनों फिल्में चल रही है जहां काबिल ने पहले हफते 90 करोड की कमाई की वहीं राकेश लाब ने एक अपने में 115 करोड कमा लिये हैं तो ऐसे में राकेश सबने एक अवर्ड 12 के दवराण कहा कि वह बहुत कुछ हैं और उन्होंने एक पुराना गाना गुन-गुनाते वे बोला के सारा जमाना सिनेमा का दिवाना फिल्म का राकेश रोसन ने कहा कि उनके प्रोडक्शन के फिल्म काबिल और सारुख खान अविनित फिल्म रईस दूनों बेहतरीन फिल्मे हैं और काफी अच्छे भी हैं उन्होंने यह भी कहा कि फिल्म रिलीज होने से पहले वो काफी परिशान थे हैं, उन्होंने कहा हमारी लिए बहुत कुछी की बात है क्योंकि हमने कड़ी मेनत और लगन के साथ यह फिल्में बनाई हैं, फिल्म को दर्सकों का बहुत प्यार मिल रहा है और इससे भविश में म